बॉर्णिंग स्टुडेंट्स आज इस वीडियो के माद्यम से हम जो क्लास सेवंथ में जो रिवीजिन अक्सेसाइज दे गई थी फाइव के चैप्टर के बाद फाइफ फॉंट तरी के बाद उसको सॉल्व करेंगे जो क्या आपको सट्रेडे को करने के लिए दी गई थी ठ ठीक है तो इस वीडियो के माद्यम से मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं कि जब भी आप स्कूल का जो अभी होन लाइन होंवा का रहा है आपको वह जब भी आप करें या कोई वीडियो देखें किसी भी सब्जेक्ट है तो ऐसे नहीं करें कि थोड़ी से देखी फ फिर वह आपकी कंसेंट्रेशन जो है वह नहीं बन पाते और इस विस आपको पूरा टॉपिक वह समझ में नहीं आता तो मेरी सभी बचों से रिक्वेस्ट है कि जिस प्रकार से आप क्लास में बैठ के 40 मिनिट्स का लेक्चर लेते हैं ठीक उसी प्रकार इस वीडियो को दे टिक दा करेक्ट ऑफ्शिन ठीक है इसमें आपका फर्स्ट वन एए वाट इस दा बेस ओफ बेस ओफ बेस ओफ एट की पावो फोर और कोश्यर मार्क दे रखाया तो यहां पे आपके देखिए यह दे रखाया उसके नीचे चार उप्शिन दे रखें तो आपने पूछा बेस तो जब भी हमने यह चैप्टर स्टार्ट किया था उस स्टार्टिंग से पहले मैंने आपको बता दिया था कि यह जो चीज़ है इसको पाप बेस बोलते हैं और यहां पर पावर बोलते हैं तो इसके बेस क्या होगी बेस जो बेस इस यूगल टो एट यह आपको जो इसमें करेक्ट आप्शिन है आप उसको चूज कर लेंगे ठीक है इसका बी पाट देखिए बटा मैंने यहां ओप्शिन से नहीं देर आपको तो कि अगर ओप्शिन वगरा लिखता सारी यह तो वीडियो लंबी बन जाती बाद में आपके पास सेंड करने में डाउनलोड करने में बड़ी दिक्कत होती है तो इस वे मैं इसको आपको बगर options की समझा देता हूं the exponential notation of b इसका है इसको तो बाइफाइब मैंटिप्लाइब टू बाइफाइब टू बाइफाइब तो बाइफाइब टू बाइफाइब कि इसको पावर नोटेशन नोटेशन क्या होगा तो इसको काउंट किजिए one two three four तो इसका जितने यह है इसको ब्र लिजीगा नेक्स्ट दे वैली ओफ यह ब्रेकिट है ठीक है आपका लास ब्रेकिट फिर कॉमन ब्रेकिट में माइनस त्री पीपावर टू और ब्रेकिट के ओपर दो जब भी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताय था इस प्रकास से क्या बताय था एंड की पावर टू और फाये 3 तो यहां पर इस प्रकास से जो होती है फॉर्मूला होता है तो इस में क्या होगा आपको पावर जो है मल्टीप्लाई हो जाती है तो और थ्री आपकी मल्टिप्लाइब तो इसका अंसर क्या हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा कि सेम बेस्ट तो सेमी रहेगी माइनस थ्री और टू थ्री जा शिक्स तो यह वाला उप्षन है आपका करेक्ट हो जाएगा ठीक है उसके बाद नाइन थाउजंड इस एक्वल टू इस परकास से लिखके आपको चार उप्षन दे रहें तो पूछारन की नाव नाइन थाउजंड किसके एक्वल है तो अब बड़ी दिक्कत हो रही तो आप क्या करो एक पर इस जीरो को हटा देते नाइन की पावर क्या होते है त्री इंट आप आपको आप नायन ऐसे नबर है जिसको मल्टिप्लाइघ करेंगे यह तो आपको 9 आजरेगा तो 343 इंटू तृ और इसका क्या है ता कि यह कि इन कितने बार होना मल्टिप्लाई थीनबार 10 into 10 तो इसको क्या लिख सकते हैं 3 की पावर 2 into 10 की पावर 2 इस पर आपके options क्या दे रखें इसने देखिए 10 की पावर 3 आएगा 1 की पावर 3 तो यह option होगा आपके पास option में उसको choose कर लिजे देखिए समझ में आगे बटा अलग-अलग मैंने करके बता दिया तो इस प्रकास से आपको करना है तो 3 की पावर 2 नाइन हो जाए त्री दीजा नाइन और क्योशन है कनवर्ट इंटो पावर नोटेशन दूसरा क्योशन है उसको हमें इस प्रकास से डिजिट दे रहे हैं उनको पावर नोटेशन में लिखना तो इसमें एक चीज़ दिहां रखना है कि इसकी पावर अलग और इसकी पावर अलग ऐसा पॉसिबल नहीं होगा एट 27 दोनों की पावर एक ही होगी तो ऐसे कौन से डिजिट है जिसको हम मल्टिप्लाई करें तो क्या होगा कि आपका 278 और ट्वेंटिशन होना है तो उसके लिए अगर हम मैं उज़े तो डाइट पता आपको नहीं पता लगता तो आप रफ लेकि एट का एल्सियम ले लिजी 24222 वन जाटू तो टू की पावर एज इगोल टू की पावर ठीज और यहां पे 27 काल्सियम ले लिजी 3 3 9 3 3 3 2 2 2 3 माइनस है तो माइनस की पावर कितनी वाण टू थी वन टू थी समझ में आगे बटा इस परकार से आप ले सकते तो यह आ गया इससे परकार आपको सभी काल अगर से ले ले के कर सकते वाजने यहां ऐसे कौन से नमबर एं जिनको मुल्टिप्लाइब करें तो 49 एंस 7 इंटू 749 नाइन इन टू नाइन एटीवन तो यह आ जाएगा आव इसका अपन नाइन की पावर टू ठीक है इसका क्या होगा 5525 10 इंटु 10 तो इक इसका होगा 5 क की पावर टैन की पावर टू ठीक है अब यहां पर देखिए आपका 144 तो 12 इंटू 12 144 होता है तो आप ऐल्सियम लेकि कर सकते हैं इसको सेवन अपन ट्वेल की पावर टू मतलब इनको दो बर मुल्टिप्लाइब करेंगे टू इंटू टू इंटू टू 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 इंटू 77 77 49 99 80 15 25 10 इंटू 100 7 चंश ऑन टू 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 यह आपकी पावर नोटेशिन आव इसका क्रीशन नमटर देखिए तो इस पूरा है वन इसको नूमरेटर बोलता यह एक लिखोगे नीचे वाला डिन वटे दोन्हों को मिला कि क्या बनता है यह बेस अपॉन में हो देखो यहां अगर हमें यह है 7 क ineffective 4 तो भी बेस यह और वन खॉन एड़ की पावर 4 तो यह पूरा कंप्लेट यह आपका बेस है उसमें या अप या यह अलग अलग नहीं करोगी जिद्ocy rewind में रखना है आपको थिक यहां पर बेस आपकी थिक क्वे क्वे बस बनेगा base is equal to 1 upon 8 और exponent बन जाएगा exponent का मतल़ होताँ पावर is equal to minus 4 यह वाले ठीक ही यहाँ पे बेस क्या बनेगी A B upon C यह ओर exponent क्या बनेगा यहां पर बेस इस इपल टो फाइब अपन सेवन एक्पनेंट तो है नहीं और नहीं होता वहां पर क्या होगा वन क्या एगा वन इसकी बेस क्या हो जाएगी माइनस त्री अपन फाइफ और एक्स्पनेंट क्या हो जाएगा है इस इकल टू सेवन ठीक है यह किसे नवर फोर देखिए बटा सेवन अपन फोर डिवादर सान अपन फोर यहां पे आप एक फोकस किजिए सेवन आपन फोर नपन फोर फॉजो और फॉज़ाई फॉर फाइफॉज टू बई फ्री त्री एक्स surviving के त्वाइट धिवाइड डिवाइड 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 क्यने का मतलब कि आपको डिजिट सीम है सिम्बल खी है सिम्बल सेम सभी में तो अब आपको क्या करना है? मैंने आपको जब इस्टार्टिंग में जब यह अक्सेसाइज शुरू की थी उस विक्त आपको एक नियम बताया था कि जब base same हो, कि base same हो, ये क्या है ये भी base, ये भी base, base same हो और human के बीच में क्या है कि divide का symbol हो तो जो powers होती है वो क्या हो जाएंगी माइनस हो जाएंगी इस परकास से मैंने आपको एक सिम्बल बताया था कि n की पावर 2 divided सोरी n की पावर 2 4 divided n की पावर 2 is equal 2 n 4 minus 2 n is equal to 2 यह मैंने आपको एक सिम्बल फ़र्मूला बताया था तो सब्सक्राइब करेंगे तो यहां कोई नहीं है तो इसका मतलब क्या वन बीच में हमें डिवाइड का two by four समझ में आगे वाटा ठीक अगेन इसी प्रकाश से हम इसकी बेस कमन ले लिए फॉर भाइ फाइव है माइनस थ्री माइनस और माइनस टू देखे यह माइनस का थरी दा तो माइनस के देख एक हमें फॉर्मॉले में माइनस ही करना होता है तो उसका माइनस पूल सिंबल कर दिया और यह माइनस के साथ तू के साथ भी माइनस का सिंबल था तो मैंने इसको माइनस कर रख दी अब हम क्या करेंगे फॉर वाइव फाइव माइनस माइनस क्या जाएगा प्लस का टू इस इकॉल टू फॉर बाइव फाइव माइनस वन ठीक है इसी प्रकाशी का देख माइनस का तू ठीक है next डीसी में भी देख लीजिए गब त्रीव थर्टीन टू माइनस और माइनस टू ठीक है देखिये आप क्या होगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा थ्री भाई थर्टीन और पावर फॉर ठीक है विटा इस परकास से हमने क्वेशन नमबर फॉर हमारा सॉल्व कर लिए इसका नेक्स एक्षर फॉलविंग एज ए स्क्वार फ्रेसल नमबर स्क्वार यह लिखावा है स्क्वार स्क्वार का मतलब बता है कि पावर टू कि ऐसे दो डिजित धूरने हैं जिनको आपस में मल्टिपलाए करें सेम डिज़ जैसे फॉर इंटू फॉर शिक्टीन सेवन टू इस प्रकास से आपको यह लर्न करने पड़ेंगे या इनको एक निकालने का तरीका होता है वो जब आप एट्स क्लास में होंगे तब आप इनको देख लिजी देखो यह इजी वन है 400 400 क्या होगा यह टू का क्या होगा इसकर फॉर तू तू टू टू जा फॉर घरीका क्या होगा खूलए ज नाइन टो हम एक जिरो और एक जिरो दो जिरो हैं इन में से एक ले लिएकँ पावर टू तो ट्वेंटीन टू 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 ते वॉन पॉर ठीक है कितना जाएगा आपका 40 जीरो है तो इसकी पावर टू ठीक है और यह देखिया आपका क्या हो जाएगा यह इस कांसर आएगा 41 अपन 50 कि 41 को आप दो बर मल्टिप्लाइए करेंगे तो थाउजन फाइफ आएगा ठीक है आपको अभी इतने ही नंबर याद रखने सेवंध क्लास में हो तो आपको 21 तक डिजिट याद रखने हैं यह थोड़ा बड़ा है लेकिन आपको यह वह आप तक टेबल याद याद कि तो उसे आप ऐसी आद करने वन जा टू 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 हैं 420 तो द्री 94 याद फ़ूर 165 टू तो 256 टू टू तो 6-6 72749 एट इन टू एटक इस प्रकार यह टेबल एट लिस्ट आपको 21 तक इसको लन रखिए उसमें आपको यह जीवन रहेगा यह और यह उसी का एक पार्ट ठीक है ते चैये रिट नमर्ट नमर्झ तो कि आफच्स फिच इस ग्रेटर इस प्रकाष्ट से आपको ऌप्षिंस यह यह देखें मैं से आपको बताना कौन सा बढ़ाए देखो टू की पाउर 4 और 3 इन दोने में से टू की पाउर 4 बढ़ी या थी की पाउर 3 बढ़ी यह फॉर की प उन्टू टो एट किटाएट उन्टी कना जुट राट ढ़िए कितना गया इसनु और यह कितना गया था गुदिन तो इनन्टी सहिन टू-टी इन टू-डी दीगी या थिल डीट magari 3abouer3 इस ग्रेट रहर थे कर यहां देखिए 4 कि पावर5 to 4 ins 4 into 4 फोर फोजे 1664 एंटु 464 64 4 प्वार 256 ये कितना जाएगा 5145 इंटु 5 इंटु 5 इंटु 5 इंटु 5 पापा पत्ची सबत्रीश पंचेश फ्रते सो का दो सू जीरो पांच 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 यह लगी दूर जाद ने आट हर दो दूस लगी जीरों है जाएक पांच पांच जाद जीरो जीरो क्या हो गया आपा 25 25 125 125 25 25 25 25 दो ठीक पांद दस सदो बारह और पांच एक पांच से रिक छे छह सो पत्चिस तो कौन सा बढ़ा हो गया यह फाइब आइफ फॉर इस ग्रेट तो आप इसको इस परकार यह सारी जो कैल्कुलेशिन आपको रफ में करनी मैं आपको द सब्सक्राइब टेक है एशी परकार मांच वन बढ़न टो इन तो माइन च्वान आपन टू अपन टू कितना हो जाएगा इस उकॉल ओन फॉर ऑन फॉर गया माइन को वण से मिल पीले लिए मैना समृट्स हो जागा एक प्सरेशन जाएगा आपका माइनस टू इंटू टू माइनस माइनस तो एट माइनस का एट तो माइनस वाले यह डिजिन हमेशे छोटी होती है तो आपका यह क्या हो जाएगा माइनस वन अपॉन टू की पावर टू इस ग्रेटर ठीक है बटा है यह मेरा समय में इसमें आपको बतानी यह जो ट्री और फालस कील सॉल्व करते हैं की इतना तो इतना इंसर आएगा इनको सॉल्व करते हैं तो किया इतना अंसर आएगा यह आपको पता लगा है तो देखे मैंने आपको जब स्टार्टिंग स्ट्रेटर किया था तो उसी वक्त बताया था किसी भी नंबर की यहां पावर जीरो होती है तो उसका मतलब होता है वन तो six की पावर जीरो इसका भी वन आंसर होगे वन तो वन प्लस वन को जोड़ दिया टू और यह माइनस का वन एक वर टू बराबर आ रहा है या स्टेटमेंट हो जाएगी त्रिव आपकी ठीक है दूसरा यह देखिए अभी कुछ टाइम पहले हमने यह सो क्योशन किया था किस प्रकास से ब्लैकेट में दो पावर होते हैं तो उपर वो पावर क्या होती है मल्टिप्लाई होती है तो 3 x 5 3 x 5 तो सेम है सिर्फ पावर यहां 10 है तो 4 6 है कितना 24 तो यहां पावर कितनी आनी च से चीथी तो तो सेम होते हैं लेकिन यहां पर क्या रहा है टेन रह तो है तो इसका मंद blessings फाल से आपका ठीक है समझें आगे हैं यह यहाँ पर आपके गलत है क्यों अगर यह 4 6 24 राती पावर नहें कि 10 ठिक है अगला कैसे देखिए आपका ठीकए यहां पे 3box 3 5 फाइफ बेसे मैं power है अगर और बीच में कैया multiply जब बेसे मोर बीच में multiply हो तो हम क्या करतें नो यहां पर 10 प्लस 10 क्या होता 20 होताई की 12 तो अगेन यह पावर क्या है गलत थैं इस फिरकार से इसको Chatterman क्या हो जाएगे फालस आपके ठिक है अगें देखें हमारा यहां पे पावर सेम है और बीच में डिवाइड है तो थोड़े पहले हमने बताया था कि बेस सेम हो और डिवाइड हो नके बीच में इस फ्रकास से बिटा है आपको है सागरा डिया गया है उमीद थी है आपको बहुत इसी वह नक्साइज थी आ गई होगे लेकिन फिर भी अगर किसी बच्चे को डाउट थे तो वो क्लिर हो गया होंगे और रही एक बार मैं फिर से इसी टोपिक्स पे वीडियो बना कि इस लेसन को एक बार फिर से आपके पास भेज दूंगा क्योंकि काफी